के अंदर इतना सब्र है, इतने पर भी किसी की आंख नहीं फूट खुलती ना, इतने पर भी किसी की आंख नहीं खुलती, फिर भी गलत बोलते हैं तो अपनी आंखों में मिर्ची झोंक लेना। फिर भी बोलेंगे ना कि सपना को ये वो, तो अपनी आंखों में मिर्ची झोंक लेना अगर इतने पर भी तुम्हारे दिमाग की जो बत्ती नहीं खुलती तो। आप लोगों ने ये दो लाइन तो सुनी होंगी कि भला किसी का कर ना सको तो बुरा किसी का मत करना, पुष्प नहीं बन सकते हो तो कांटे बनकर मत रहना। लेकिन पता नहीं क्यों कुछ लोगों को दूसरों का बुरा करने में, कांटे बन के किसी की रूह तक चुभ जाने में बहुत मज़ा आता है। सपना का वीडियो देखा होगा, आज उसने खुलकर बात की है और बहुत कुछ जो वो नहीं बोलना चाह रही थी ना, वो उसके दर्द ने, उसके फेस ने, उसकी आंखों ने वो सारी चीज़ें बयां कर दी हैं। समझने वाले समझदार समझ गए होंगे कि वो किस हद तक टूट चुकी है। आज उसने वो थर्ड परसेंट के थर्ड पर्सन के बारे में बात की है जो कि जिसने उसकी लाइफ को तहस नहस कर दिया, बर्बाद कर दिया। सपना अक्सर उस थर्ड पर्सन का जिक्र करती है, उस तीसरे इंसान का जिक्र करती है, लेकिन कभी खुलकर नहीं बोलती, क्योंकि आज भी उसे अपनी इज्जत, अपने परिवार की इज्जत का कहीं ना कहीं ख्याल है। इतना कुछ होने के बाद भी आज अपना सब कुछ हार गई, वो सब कुछ हार गई सिर्फ अपने आत्मसम्मान के लिए। जो थर्ड पर्सन है, थोड़ा तो कलेजे को ठंडक मिली होगी ना, है उसके आंसुओं को देख के बहुत सुकून मिलता होगा। याद रखिएगा, कर्मा सबका लौट कर आता है, कर्मा जरूर लौट कर आता है। सपना ने बोला है, आज मैं कुछ गलत करूंगी तो मेरा भी लौट कर आएगा और मैं सोशल मीडिया पर रहूंगी, देखते रहिएगा। अगर आप लोग भी गलत करेंगे तो आपका भी लौट कर आएगा। आज उस लड़की के ना अंदर से बद्दुआ निकली है, किसी विधवा की, किसी दुखियारी की, यार इतनी मुसीबतों की मारी, इतनी विपता की मारी, भगवान ने उस पर पहले से इतना बड़ा दुखों का पहाड़ टूटा हुआ है और बाकी भगवान तो भगवान, इंसान भगवान, किसी ने भी कसर नहीं छोड़ी उसके साथ। पता नहीं कौन सी कसक निकाली है उस लड़की की लाइफ में, सिवाय आंसुओं के कुछ है नहीं, खुशी की एक दूर दूर तक कोई एक छोटी छोटी सी किरण नज़र नहीं आती। आज उसके दिल से जो बद्दुआ निकली है ना, याद रखिएगा, कभी खाली नहीं जाती। बद्दुआ का सिर्फ जुबान से निकलना ज़रूरी नहीं होता। अगर किसी की रूह, किसी की आत्मा तड़पती है ना आपके लिए, जो उससे बिना आवाज़ किए जो तड़प निकलती है, जो बद्दुआ निकलती है, वो कभी खाली नहीं जाती। आज उसने साफ साफ वीडियो में बोल दिया है कि मेरा घर तोड़ने वाला कोई तीसरा इंसान है, मुझे इस हालत तक पहुंचाने वाला कोई तीसरा इंसान है, मेरी ज़िंदगी को बद से बदतर बनाने वाला वो थर्ड परसेंट है, थर्ड पर्सन है, सॉरी।
आज सच में इतने पर भी अगर किसी का कलेजा पसीजता नहीं है ना, तो मैं तो बोलूँगी उस इंसान के अंदर दिल तो है ही नहीं, पत्थर है। और इंसान के नाम पर ऐसे इंसान मतलब नाम ही नहीं लो, इंसान के नाम पर पता नहीं कौन से हैवान कौन से शैतान होते हैं। सपना ने बोला है अपनी वीडियो में कि तुम्हारे घर भी बेटियां हैं, तुम्हारे घर भी बेटे हैं, कल को कोई तुम्हारे घर भी बहू बनकर आएगी और तुम्हारी बेटियां भी किसी के घर बहू बनकर जाएंगी। कर्मा सबका लौटता है। क्या करे जब उसकी इतनी अंदर तक उसे तोड़ के रख दिया है। आज वो सब कुछ हार गई, सब कुछ हार गई। आज उसने वीडियो में बोल दिया मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे मेरी कमाई, मेरी बेटियों का हक, मेरा कुछ भी नहीं चाहिए। अपना भी हार गई वो, अपना भी, पति का, सास ससुर का तो उसे कुछ चाहिए नहीं था, आज उसने अपना भी छोड़ दिया। जी लो अपनी ज़िंदगी, ठीक ना। अगर इससे अगर तुम लोगों को खुशी मिलती है, जो भी तीसरा इंसान है, और वो तीसरा इंसान आज से नहीं है, Rajveer भैया के टाइम से है, और बोलूँ तो सूरज भैया के टाइम से भी है वो तीसरा इंसान। यार दिल नहीं पसीजता तुम्हारा, कलेजा नहीं पसीजता उसको रोते देखकर। आज उसने इतना कंट्रोल किया है अपनी आंसू पर कि मैं रोऊंगी नहीं, मैं खुश रह के मैं हंस के दिखाऊंगी, लेकिन उसके फेस से साफ जाहिर होता है कि वो किस हद तक डैमेज हो चुकी है अंदर से। सिर्फ अपनी बच्चियों के लिए उसकी सांसें चल रही हैं, जी नहीं रही वो। इसको ज़िंदगी नहीं कहते, इसको जीना नहीं कहते, सिर्फ काट रही है, सिर्फ काट रही है। आज उसने जो अपनी मेहनत से कमाया ना, उसमें भी लात मार दी उसने, सिर्फ अपने आत्मसम्मान के लिए। सपना ने खुला बोला है वीडियो में कि जो भी तीसरा इंसान है ना, बहुत जल्दी वीडियो में देखने को मिलेगा। जिनको लगता है सास ससुर बेचारे हैं, इनका कोई नहीं है, इनका कोई बुढ़ापे का सहारा नहीं है, तो उसने बोला है कि वो तीसरा इंसान जो इनका बुढ़ापे का सहारा मिलेगा, जिसने हमारी ज़िंदगी तहस नहस कर दी है ना, वो इंसान बहुत जल्दी ही नज़र आएगा आपको सास ससुर के पास। वो पूरी फैमिली नज़र आएगी सास ससुर के पास। सपना ने बोला है शायद वो उनके खून के रिश्ते हैं, हम तो कुछ हैं ही नहीं। सपना को अभी भी उम्मीद थी कि उधर से बोलेंगे बेटा तू आ जा, बेटा तू आ जा, लेकिन ऐसा नहीं है। हार गई वो, हर तरह से हार गई। उसकी हर एक उम्मीद आखिरी टूट गई और उसने बोला कि मैं इस मैटर पे अब आज के बाद नाम ही नहीं लूँगी, बात ही नहीं करूँगी। उस लड़की को देखा होगा जिसने अपने सास ससुर को कंधा देती थी रोने के लिए, अपनी सास को फार्म हाउस वाला वीडियो देखा होगा, अपनी सास को कंधा दिया था रोने के लिए, अपने आंसू छुपाती थी अपने परिवार को खुश रखने के लिए कि अगर मैं टूट जाऊंगी तो इनको कौन संभालेगा बूढ़े माँ बाप को। अपने आंसू को पी जाती थी वो, अकेले में जाके रोती थी कि इनके सामने मुझे स्ट्रांग बन के रहना है, अपने परिवार का खुश रख ख्याल रखना है, खुश रहना है। लेकिन आज उस इंसानों ने, वही पर्सन आज उसको इतना रुला रहे हैं, इतना रुला रहे हैं, सच में यार बहुत बुरा लगता है, बहुत रोना आता है ये सब देख के।
बट क्या कर सकते हैं, हम मजबूर हैं इतनी दूर से, कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक ना। आज उसने सब कुछ छोड़ दिया, खुश रहिए, जिसने भी साजिश रची है ना, आप खुश रहिए भैया, ठीक ना, जो भी हैं भैया बहनी जो भी हैं। उसने ये बोल दिया है कि आप जो मथुरा वाला घर है, सपना ने बोला जो मथुरा वाला घर है अभी वो बन के कंप्लीट नहीं हुआ, उसको कंप्लीट हो जाने दीजिए बन के, बहुत जल्दी सास ससुर भी उसी मथुरा वाले घर में आपको नज़र आएंगे, वो पूरी फैमिली भी नज़र आएगी, ज़्यादा नहीं सिर्फ एक साल वेट कर लीजिए। बोला है मैं भी सोशल मीडिया पे रहूँगी और ये लोग भी रहेंगे, देख लेना, पूरी फैमिली वहाँ मथुरा वाले घर में नज़र आएगी। शायद इसीलिए सपना को मथुरा वाला घर देने से मना कर दिया है। तीन तीन चार चार घर हैं इनके पास, लेकिन उसको अपने बच्चों को एक घर एक छत देने से भी इनकार कर दिया। अब खुशी मिल गई आप सबको, ठीक ना। अब तो उसने अपना भी छोड़ दिया, बहुत हाई हो रही थी प्रॉपर्टी की, बहुत हाई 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 हो रही थी, उसको इतना बदनाम कर दिया कि तीसरी शादी के लिए ये सब कुछ कर रही है, तीसरी शादी करके भाग जाएगी। उसने माल से ज़्यादा, प्रॉपर्टी से ज़्यादा आज उसने दिखा दिया उसे अपना स्वाभिमान, अपना आत्मसम्मान प्यारा है। उसने बोला मेरी बेटियां भी खुश नहीं रहेंगी आगे चल के, कि अगर माँ की इज्जत पर, माँ के ऊपर कोई कलंक लगे, ऐसा पैसा, ऐसी जायदाद, ऐसी प्रॉपर्टी मेरी बेटियों को भी नहीं चाहिए और मुझे भी नहीं चाहिए, जिससे मेरी आत्मसम्मान को कोई दाग लगे, कोई ठेस पहुँचे। और क्यों ये तीसरी शादी तीसरी शादी मजाक बना रखा है यार, किसी की लाइफ को इतना तमाशा मत बनाइए। वो अभी सबके बारे में सोच भी नहीं सकती, क्योंकि भगवान को नहीं मंजूर है उसकी लाइफ में खुशियाँ। भगवान शायद देखना ही नहीं चाहता उसको खुश। और पीछे पड़े हैं हाथ धोकर इंसान। तो जिसका कोई नहीं होता ना, उसका ऊपर वाला ज़रूर होता है। और कर्मा सबका लौट कर आता है, सबका हिसाब किताब रखता है। ये चीज़ ज़रूर गांठ बांध लेना। आज उसको देख के सच में यार बहुत वो कितना अंदर से ख़त्म हो गई, टूट गई यार, सब कुछ हार गई, सब नौछावर कर दिया ये तीसरे, ये थर्ड पर्सन पर कि तुमको मुबारक हो वो बेचारे माँ बाप, और उन बेचारों को तुम मुबारक हो, खुश रहो। उसके अंदर इतना सब्र है, इतने पर भी किसी की आंख नहीं फूट खुलती ना, इतने पर भी किसी की आंख नहीं खुलती, फिर भी गलत बोलते हैं तो अपनी आंखों में मिर्ची झोंक लेना। फिर भी बोलेंगे ना कि सपना को ये वो, तो अपनी आंखों में मिर्ची झोंक लेना अगर इतने पर भी तुम्हारे दिमाग की जो बत्ती नहीं खुलती तो।
कि वो आज किस हद तक टूट गई है। सच में यार, बहुत बुरा लगता है देखकर। खैर, आप इस पर क्या कहना चाहेंगे, आप प्लीज़ अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर मेरी बातों से सहमत हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। मिलती हूँ ऐसी किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।